Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए ब्यूटीफुल सा ड्रेस, बिना लेस, बिना अस्तर और बिना किसी बुकरम के। और ये हमारी नैपी वाली ड्रेस है। ये देखिए, ये देखिए काफी अच्छे से हमारा घेर भी इसमें आया हुआ है। ये मैंने यहाँ पे छह नंबर और सात नंबर कान्हा जी के लिए बनाया हुआ है। ये देखिए हमारे सात नंबर के कान्हा जी हैं। मैं आपको इन्हें पहना के भी दिखा देती हूँ।
मम्मी आज बेटी।
ये देखिए हमने कान्हा जी को ड्रेस पहना दी और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा लुक आ रहा है कान्हा जी का। और ये देखिए साथ में नैपी भी बहुत अच्छे से कान्हा जी को फिट है। ये देखिए हमारे कान्हा जी का लुक कितना प्यारा आ रहा है। काफी गर्मी है तो गर्मी के हिसाब से हमने ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस बनाई है कान्हा जी के लिए। और ये देखिए नैपी भी हमारी कान्हा जी को बहुत अच्छे से फिट आ गई है। ये देखिए हमारे कान्हा जी की ड्रेस का कितना प्यारा सा लुक है। बहुत सॉफ्ट कपड़ा है, इससे हमने कान्हा जी की ड्रेस बनाई है। और ये देखिए हमारा फ्रंट लुक कान्हा जी का कुछ इस तरीके से आएगा। डिजाइनर ड्रेस है हमारी और ब्यूटीफुल हमारे यहाँ कान्हा जी देखिए लग रहे हैं। चलिए बना लेते हैं आज की ड्रेस कान्हा जी के लिए, छह और सात नंबर कान्हा जी के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, आज की ड्रेस बनाएंगे हम सिंपल कॉटन का कपड़ा। मैंने देखिए इस तरीके का लिया है, इस पे ये प्रिंट है और ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। पता नहीं कैमरे में इतना अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे चौड़ाई चार इंच ली है और लंबाई का मेरा जितना भी अर्ज था कपड़े का, बड़े पने का मैं कपड़ा लाती हूँ तो उसमें काफ़ी अर्ज होता है। देखिए नॉर्मल कपड़ों में बारह से छत्तीस के आसपास होता है, बत्तीस या छत्तीस। और इसका अर्ज देखिए आपको कितना है। ये देखिए कुछ मैंने साइड से कट कर दिया, इसका फिफ्टी फाइव था। अब मेरे पास यहाँ पे फिफ्टी थ्री यहाँ पे चौड़ाई लंबाई रह गई है पट्टी की। तो ये बड़े पने का इस तरीके का कपड़ा अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे दो पट्टियां जोड़ के भी बना सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पे ये फूल का हमारा देखिए दोनों साइड को फूल है, इधर भी फेस जा रहा है फूल का, इधर भी जा रहा है, तो आप किसी भी साइड से ऐसे बना सकते हैं। अगर आपका जैसे फूल होते हैं एक ही साइड में उसका डायरेक्शन है तो आपको सीधा उल्टा इस तरीके से देखना पड़ता है, लेकिन इसमें देखिए फूल का जो हमारा फेस है इधर को नीचे भी है और ऊपर भी है, तो इसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर एक साइड ही हमारे फूल होते हैं तो हमें थोड़ा सा ऊपर नीचे रखने का ड्रेस का ध्यान रखना पड़ता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पे देखिए इस तरीके से किनारे को मोड़ना, थोड़ा सा फोल्ड किया और थोड़ा सा इतना फोल्ड किया। और बस हमें यहाँ पे सीधे सीधे एक सिलाई लगानी है। पूरी पट्टी पे हम देखिए ऐसे मोड़ते हुए जाएंगे और पट्टी पे सिलाई लगा देंगे।
ये देखिए हमने यहाँ पे पट्टी पे पूरी सिलाई लगा ली है। ये धागा हम साथ के साथ कट करके अभी देखिए जो हमारी साइड की किनारी है दोनों साइड से हमें इस तरीके से लॉक करना है। यहाँ पे किनारी किनारी पे बिल्कुल हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे सीधे सीधे हमने यहाँ पे पट्टी बना ली है। अब हम यहाँ पे देखिए प्लीट्स लगाना स्टार्ट करेंगे। ऐसे हमें यहाँ पे काफी हमने ज्यादा कपड़ा लिया है थोड़ा सा, तो हम यहाँ पे चौड़ी चौड़ी सी ऐसे प्लीट्स लगाएंगे, पास पास लगाएंगे और थोड़ी चौड़ी चौड़ी। और मैंने यहाँ पे अस्तर का यूज नहीं किया है। कपड़ा हमारा काफी सॉफ्ट रहता है बिना अस्तर के। अस्तर लगाने की जरूरत पड़ती है जब हमारा कपड़ा बहुत ज्यादा हल्का हो जाता है। ये हमारा कपड़ा ठीक है, ना हल्का है ना ज्यादा मोटा। देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे प्लीट्स लगानी है। ऐसे ही हमें पूरी पट्टी पे प्लीट लगाते हुए ये हमारे यहाँ पे प्लीट इस तरीके से लग गई है। अभी देखिए हमारा कमर का हिस्सा यहाँ से ये देखिए साढ़े पांच इंच का आया हुआ है। अभी देखिए हमें यहाँ पे चोली बनानी है। चोली बनाने के लिए देखिए मैं यहाँ से चार इंच का जो मैंने ये वाला कपड़ा लिया था वही हमने चौड़ाई ली है। एक ही पट, पट्टी कट की थी मैंने, देखिए उसमें से इतना कपड़ा मेरा एक्स्ट्रा है। तो हमारा फिफ्टी थ्री देखिए उसका था और सोलह इंच हमारा यहाँ पे है। इतना लंबा अर्ज था हमारे कपड़े का। तो मैंने यहाँ पे टोटल देखिए सोलह इंच लंबा और चौड़ा चार इंच का लिया है। इसको हमें देखिए थोड़ा सा इधर से फोल्ड करना है और थोड़ा सा इधर फोल्ड करना है। इस तरीके से हमें ये पूरी पट्टी पे ऐसे किनारे किनारे पे सिलाई लगा देनी है। ये देखिए हमारे यहाँ पे पट्टी ऐसे सिल ली अपने। अब इसके बाद देखिए हमें ये पट्टी इस तरीके से फोल्ड करनी है, ऐसे बिल्कुल बराबर बराबर ऐसे एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए एक सिलाई हम यहाँ पे लगा देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे छह नंबर और सात नंबर काना के लिए यहाँ पे साढ़े पांच इंच रखा हुआ है। अगर आपके पास पीतल के कान्हा जी हैं तो उनकी कमर आपको थोड़ी सी पतली आप नापेंगे तो पतली रहेगी। और अगर आपके पास अष्टधातु के कान्हा जी हैं तो यहाँ से हमें आपको सात नंबर में देखिए कमर की जो ये वाली चीज होगी, कमर की जो ये वाला हिस्सा होगा वो आपको कम से कम साढ़े छह इंच रखना है। लेकिन मेरे पास पीतल के जो कान्हा जी हैं उनकी कमर हमारी कम है तो मैंने यहाँ पे साढ़े पांच इंच लिया है। तो आपको बस इस चीज का ध्यान रखना है, आपके पास अष्टधातु के कान्हा जी हैं या पीतल के कान्हा जी हैं, उसके हिसाब से आप कमर नाप के ये हिस्सा आप अपने हिसाब से, चाहे आपकी मतलब ड्रेस की पट्टी आपने कितनी भी ली हो, घेर आपका के पास कितना भी हो, असली मेजरमेंट आप अपने कान्हा जी की कमर नाप के और ये वाली चीज उससे आधा इंच एक इंच एक्स्ट्रा ही रखें, जिससे कि कान्हा जी को पहनाने में कोई दिक्कत ना हो। तो मैंने देखिए आपको पहले भी बता दिया, अष्टधातु के अगर आपके पास कान्हा जी है तो आपको साढ़े छह इंच कमर रखनी है और मेरे पास पीतल वाले कान्हा जी हैं तो देखिए मैंने यहाँ पे साढ़े पांच इंच इसकी कमर रखी हुई है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। अभी देखिए हमारी पट्टी यहाँ पे बन के तैयार हो गई है। हमें क्या करना है, इस पट्टी को हमें ऐसे। यहाँ से सेंटर पॉइंट निकाल के आप चाहे तो नाप भी सकते हैं। इस तरीके से हमें यहाँ से लेके सिलना है इसे। जो हमारा थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पे फैब्रिक है, इसे हमें पहले कट कर देना है। ये देखिए हमने यहाँ से कट कर दिया। कट करने के बाद ये सेंटर पॉइंट लेंगे ऐसे और इसको हमें एक सिलाई यहाँ पे लगा देनी है। अभी देखिए हमने यहाँ पे नेफा बनाने के लिए कपड़ा लिया है। देखिए हमारे पास नेफा बनाने के लिए हमने ये ढाई इंच का कपड़ा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस कपड़े को इस तरीके से डबल कर लेंगे। डबल करने के बाद देखिए मशीन में फंसाएंगे और यहाँ से जो हमारा ये जो ड्रेस है इसको ऐसे रखेंगे। अब पट्टी पे बिल्कुल बराबर रखते हुए हमें सीधा सीधा यहाँ पे ये जो अपना घेरा है इसको हमें स्टिच कर देना है। ऐसे रखते हुए जाएंगे और सिलते जाएंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है और जहां से हमने फ्रील वाली सिलाई लगाई थी वहीं से हमने सिलाई लगाई है। इतना करने के बाद हम ये देखिए इधर से साइड वाला जो कपड़ा है हमारा इसको मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद देखिए हमें यहाँ पे बीच में डोरी रखनी है। डोरी रखने के बाद ये कपड़ा हम ऐसे ही यहाँ से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे किनारे किनारे पे एक सिलाई लगा देंगे। हमारे यहाँ पे ड्रेस बनके रेडी हो जाएगी। ये देखिए हमारे यहाँ पे ड्रेस बनके रेडी हो गई है। अभी देखिए मेरे पास ये टुकड़ा है, इसी टुकड़े को मैं यहाँ से एक बार और कट कर दूंगी। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारी डोरी है डोरी को ऐसे बीच में हम रखेंगे देखिए, और ये ऐसे यहाँ से सिलाई लगा देंगे। इससे क्या होगा, हमारे यहाँ से डोरी निकलने के चांसेस नहीं रहेंगे। कभी-कभी डोरी निकल जाती है, अगर डोरी निकल भी जाती है तो भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप कोई भी सेफ्टी पिन लीजिए और ये जैसे हम अपने कपड़ों में नाड़ा वगैरह डालते हैं उसी तरीके से डोरी भी डल जाती है। तो यहाँ पे देखिए एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमारा कितना सुंदर लटकन सी बन गई है। और मैंने देखिए कोई कोई नाप भी नहीं लिया था, बस हमने ऐसे ही कट कर दिया था। ये देखिए इस तरीके की हमारे यहाँ पे लटकन भी बन गई है। इसको आप सीधा कर दीजिए बस। ये देखिए तो ये हमारी आज की ड्रेस हो गई है कान्हा जी की। ये नैपी वाली ड्रेस हमने बनाई है कान्हा जी के लिए। आज की ड्रेस आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।